सब्सक्राइब यहीं होगा कि नितिश कुमा प्रसांत किसोर अलग लग लगें ऐसी परिस्थिती में यह उपर्चुनिटी बन जाती है बाकी दलों के लिए राजद कूद गई कूद गई कूद गई रालोसपा कूद गई मुके सानी गुप्त मीटिंग कर रहे हैं पिके के सा यह सारे राजनीतिक दल चाहते हैं कि प्रसांत किसोर को दू कारण से यूज करें एक कि उनितिस कुमार के इंसाइडर है वह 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 रावन का सारणा जानता है कैसे रावन मरेगा पपुयादों बिहार कि राजनीति में जिस तरह से इधर एक सालों में उनन अपनी छवी ब बड़े कारण है एक बड़ा कारण यह है कि वह राजद को तोड़कर ऐसी पाटी को तोड़कर जिस पार्टी को तोड़ पाना हिला पाना संभव नहीं है लालु प्रशाद याज को तोड़कर अपनी पांटी मनाई है और दूसरा वेक्ति कनहिया कुमार जो कि सीधे बड़ता है उसे तेजस्वी नितीज इन से फर्क ने पड़ता है उसकी लड़ाई सीधे भाजपास है उसकी लड़ाई मोधी से है तो आप समझ लीजिए और इसी वैसे तेजस्वी आदर दर का भी कारण है कि अगर वो कनहिया कुमार को अपने सावनांतर में रखे है तो जिस तरह की लाई करें नितीज से लड़ते रहेंगा और वो में अगे निकले हुए भी है नमस्कार स्वागात आपका भारत लाई में और आप देखना शुरू कर चुके हैं अपना ही प्रसंदिदा शो रातो रात आज थमनिल आपने देख लिया है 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 येडलाइन भी आज समीकरन बदल गए है आज तीसरा विकल आपके सामने है आज पप्पु यादव ने प्रेस कॉन्फरेंस करकर पीके को निमंतरण दिया है जैसे कि आपने खबरों के माध्यम से देखा ही था कि दो दिन पहले प्रशांद किशोर दिल्ली से पटना आते हैं दिल्ली चु देखा त्रिदेव की तो आखरी त्रिदेव है कौन यह हमारे संपादक नमनमिश्राजी बताएंगे लगभग आपने कलियर करी दिया है कि हम किस बारे में विच्छे सउन करने जा रहे हैं सचाई यही है कि प्रसांथ की सोर चीस तरह से बिहार में दुबारा दाखिल अगर उन नितिष को भी राइट आफ नहीं कर रहे हैं एक विजन है उनके पास जिस विजन को उन्हें इंप्लिमेंट करना है दस सालों के अंदर यहां से दो या बीज दो चौबीस दो या पचीस इस पर नजर प्रसांत किसों की नहीं है प्रसांत किसों के नजर सीधी है कैसे बिहार को डेबलब किया जाएगा और यह एक बड़ी राजनिती होगी जी आप राजातिगत खपत र लेकिन सबसे ज्यादा बात यह है कि अगर विहार में विकास करके थोड़ा सा अपने आपको दस सालों के लिए सेक्यूर कर सकते हैं आने वाले तो क्यों नहीं एक ऐसा विकल्प जो कि बिहार की राजनिती को बदले और बिहार को डिबलब करें मतलब जो हर जगा फिसड़ अब प्रॉब्लम क्या है कि एक वेक्ति अपने सर्टेन आइडियाज लेकर आता है और उसके खतम हो जाते हैं तब ही नितीज कुमार को वापस लाना पड़ा मतलब लाना पड़ा जो है पंद्रह में क्योंकि उनके पास अब नहीं था विजन उस विजन की कपैसिटी को उन कहने नहीं नहीं मिला अब राजनीतिक महत्वा कांचाय और राजनीतिक प्रतिरोद बिरोद के चलते हैं वह अगर प्रशांत किषोर यहां पर आये थे एक तरह से वह नितीश सरकार की भुराइं भी कर रहे ते देखा जाये तो तरह से यहु अधुधि पिता के समान है पिता के समान है निटीश कुमार ना चाही है अच्छा काम करने के लिए पास आइडिया ही नहीं है उन्हां जारा के अधू सहे। यह समझे का आपने राइनीतिक जाय धायदात दिखाल करें अब इनको वापस वो लेने नहीं जा रहा है हाला कि नितिश कुमार का भरुसा नहीं है इस चुनाव में तो समीकरन अब यही होगा कि नितिश कुमा परसांत के सोर अलग लगेंगे ऐसी परिस्थिती में यह उपर्चुनिटी बन जाती है बाकी दलों के लिए राजद कूद गई कूद गई रालोजपा कूद गई मुकेस निए बुक्त मीटिंग कर रहें पिके के साथ माजीव कहीं रहें कि प्रिके के साथ गलत हो रहा है भाया सारे राजनीतिक दल चाहते हैं कि प्रसांत की सोर को दू कारण से यूज करें एक कि उनितिश कुमार के इंसाइडर है करती है और इस दरे से परसों वो दिखा रहेते रिपोर्ट कार्डो क्या तक कि अन्य परस काम कर दे तो वो सीम कर सकते हैं इंके साथ भी रहूंगा जो करेंगा में उसके साथ हूं तो एक बड़ा खाईन काह सब्सक्रशन के सकते कि बड़ा आयान खुल जाता है जब यह ब पूरा ब्लूप्रिंट है कि किस तरह से में बिहार बिल्कुल बिल्कुल देखे पपू कनहिया और प्रसांद किस और में सबसे बड़ा common factor है वो क्या है सबसे बड़ा common factor क्या है यह दोनों बिहार के दूग बड़े गठ बंधनों में नहीं ना तो NDA में ना महेड़ बंधन में ना तेजस्वी के साथ ना नितिस के साथ दूसरी बड़ी जो खासियत दोनों के तीनों में common factor है वो क्या है वो यह है कि यह दोनों यह तीनों CA और NRC पर बिल्कुल सपस्ट है हम बिरोध कर रहे हैं अब इतना ज्यादा कुंडली अगुन मिलने लग रहा है तो रिष्टा तो पक्का ही माना जाएगा ना अगर इनको अवस्चक्ता क्या है एक योग यह प परियास में लगी हुए है इन तीनों की बाचीत आपस में चल रही है भाया मीडिया भाया मत मेडियेटर्स और ये बाते इस लेबल तक पहुंच गई है आपको पता है इसको इस तरह से समझ में आ जाएगा पपु यादो लगतार कन्हिया कि संपर्क में हैं पपु यादो प्रसांत की सोर के जो बयान था उस बयान की व्यापक था वो समझने का प्रयास कीजिए जब वो कर रहे हैं वो कहते हैं कि मैं सभी का समावेश करना चाहता हूं एक साथ मिलकर आप नितीज सुसिल मोधी सब को लाइए मैं सब के साथ चलना के तया रहा हूं हाला कि यह कहने की बाते हैं भाजपा उनसे बहुत दिन से दूर हो चुकी है और भाजपा के खिला जिस्तों से स्ट्राइजी बना रहे हैं भाजपा उनसे सकने वाली है नहीं नितीज कुमार ने अपनी जूरी बना ली है कि नितीज कुमार को सी एम बनना है और नितीज कुमार के पास दो पस्ट विकल्प थे परसांद किसों के साथ रहिएगा तो भाजपा अलग हो जाएगी और जिसने मोर्चे के तौर पर आ सकते हैं नहीं आ सकते हैं इतना बना रिस्कों नहीं लेंगे खास तो पर इस वक्त जिसमें भाजपा की भध पित्ती जा रही है सारे राज्यों में जिस तरह से वह महागडबंदन से रिष्टा खराफ कर चुके हैं बहुत प्रयास किया अग नितीश कुमार ने एक्स्प्रोर किया का नितीश कुमार के प्रति सौफ्ट रहना सारी राज्यों पार्टी आपना विकल्प खोज रहे हैं अगर नितीश कुमार यह जानते कि वह कॉंग्रेस और तीसरे मोट से रहें तो पिलहाल यह उतना मजबूत महीं है तो नितीश अब प्रसांत की सोर 2020 के लिए यह तो सपस्ट हो गया है उनके उन्होंने भी क्ले कर दिया कि अगर वह 20 के लिए होते तो कल पॉलिटिकल पार्टी बन गई होती है उसका रास्मेंट वह कर दियो एक कोड़ करता बना रहें पर पार्टी नहीं है तो समझ लीजिए कि वह कार बिहार के विकल्प हैं बड़ा ही रोचक विकल्प में कहूंगा राजनितिक तोर पर कि तेजस्वी हैं नितीज हैं दोनों एक जुसर से लड़ रहे हैं और यह थोड़ी है लाई तो अच्छी खासी पीछे पड़ी हुई है पपो यादो बिहार के राजनिति में जिस तरह कता से इधर एक सालों में और अपनी चुलाव हारने के बाद एक बड़ा फाक्तर हो वे कि तो तीन बड़े कारण है एक बड़ा कारण यह है कि वो राजद को तोड़कर ऐसी पार्टी को पॉड़कर इस पार्टी को तोड़ पाना हिला पाना संभव नहीं है लालो कि और दूसरा व्यक्ति कनहिया कुमार जो कि सीधे बड़े घर से लड़ाई लेता है उसे तेजसभी नितीज इन से फर्क ने बड़ता है उसकी लडाई सीधे भाज़ि पास है उसकी नरंद्र मोदी से है तो आप समझ लीजिए और इसी वैसे तरह से दरते हैं तेजस्वी आथ आज हम देखते हैं कि ऐ चुनावी राजचनीटी, एक एलेक्टरलियल पोलिक्स के अलग हटकर एक राजचनीटी होती है. क्पी के अटाहूं के निताहिं जाटाव में से कहीर ग्रणी कई जसी जयादा बढ़ेंगा नहीं से खावके लगोंaufen सपक्राइप्ण को तो कि आपका रेक्षाव कि न्युक्ति पापेज नित्यरों कहों यादा कatarी क्चिश्व के वजद करें करका कि लोत घृंकिया या ग्म नरेंद्र मोजी छोड़कर ऐसे कोई नेता नहीं है बहुत जो कि अपनी चवी पर चुनाओ लणने के जनता की बीच में करते जीत के वापस आउंगा आप देख सकते हैं कि इस बार अगर आप तेस्वियादों के छेत्र में जाते हैं तो किस तरह का फीड़बेक मिल रहा है दर लग रहा होगा इन नेताओं को वापस चुनाओ लगने में मुख्यमंत्री बनना अपनी जगह है और खुद चुनाओ लगना व्यक्तिकत जगहों पर जाकर वह अलग बात है बहुत बढ़ावला होता है आप देख सकते हैं कैसे जारखंड के चुनाओं में रगू अप कि दम डेस्टेंड मतलब कि आप मान चलिए कि यह होना संभव है अती संभव है क्योंकि दो आपस में जूड़ चुके हैं और बयानों की बात अगर हम कर लें तो सीधे तो हम देख सकते हैं परसो कनहिया ने कहा था कि वह समाभेस करेंगे सब को लेका साथ साथ लेंगे पर सबकु साथ लेकिशन की बात किया उस विकल्ब के तोर पर जो कि नितीज तेजस्वी से अलग हट करो हम करेंगे कभी रोध नहीं किया उनके बारे में कभी गुरत नहीं बोला है मगर जिस तरह से उनका चुनाओ के तोरा सपोर्ट नहीं किया गया उन्हें महागट बंदन क केंडेंट तक नहीं बनाया गया उनके खिलाब केंडेंट उतारा गया इस साबित करता है कि कन्हिया कुमार को महा गटबंधन अपना कभी नहीं मानेगी और प्रसांथ किसुअ की स्वी माफ की जगा मा कौण नितिस्से तो अलग हो चुके हैं वहाजपा से उनकी दुस्मनी ह यह मुझे पर हावी हो जाएंगे और इसी कारण से यह जो जोस्ती है वो हो रही है कर दोस्ती को पर पर प्रसांद किसोर और एक मंच पर हमारे साथ आए हम वेलकम करते हैं और ऐसी कोई पॉलिटिकल विकल्प बनाने की बात होगी तो तीसरा मुर्चा तो बनी रहा है बिहार में और इसके रातो रात आज आने से नीन तो उड़ेगी ही नितीस कुमारों ते जैसे वियाद होगी एक को कुर्सी बचानी है और दूसरे को कुर्सी प्यानी है तो कैसा लगा आपको आज का ये शो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही इस वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स और फेमिली मेंबर्स के साथ शेर कीजिए और यह तो पुछ लिए पार्टी बिहार में आ रही है इसको लेकर आपका फीडबेक क्या है क्या नितीज और देजस्वी के विकल्प के तौर पर आप इन्हें एकसेप्ट कर सकते हैं जी तो जरूर आप बताएगा कि आपको ये पार्टी कैसी लग रही है जो तीन त्रीदेव आ रहे हैं और साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बगल में सब्सक्राइब बिटन है उसको क्लिक करने के बाद एक घंटी आइकन आएगा उसके क्लिक कर दीजेगा जितनी भी खबरे हमारे यूटीब चैनल भारत लाइब पर पहुंच दी जाएगी बागी खबरों के लिए बने रहे हमार साथ तक के लिए अगर वीडियो पसंद आई अरुवा बिहार के राजनी और बिहारियत से स्वर्वकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर लें ओजेगो घंटी बाग उकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुवा मुफ्त में मिल जाएग अगर वा पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो जॉइन बटन दबा दी पेटियम नमबर नोटकली 9386816700 धन्यबाद